नमस्ते गाईज, वेलकम बैक टू मैं चैनल और वेलकम टू मैं न्यू वीडियो और आज कि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टॉप थ्री, ट्राइसेप, मास गेनी एक्साइज, जो कि आपके ट्राइसेप को बढ़ा करने में काफी मुदद करीगी और आगर आप इसको फॉलो करते हो मैं यहीं बोला हूँ कि एक्साइज सबसे बेस्ट है, बहुत सारे ट्राइसेप की एक्साइज है, लेकिन आपको प्रॉफॉर्म करना होगा अगर आप इस जो एकसे में बताने वाला हूँ एकसाइज आप कम से कम दो हपता फ़लो करोगे तो आपको खुद रिजल्प पर चाल जाएगा कि भाई मेरे ट्राइसेब जो आगे से जादा पंप हो रहे हैं मेरे ट्राइसेब की जो बिल्ड है वो अच्छा हो रहे हैं और मे ओफराल आम की सईस बड़े करने तो ट्राइसेब जाला करना पड़ेगा तो चलिए विडियो को शुन करते हैं और बताते आपको टौप 3 कॉन एककॉन एकसाइज है जो कि अपका ट्राइसेब को माचछ बनाने में मदद करेगा तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो मैं एकसे बताने वाला हूँ आपको ट्राइसेप की यह जो है यह बेस्ट है लेकिन बहुत सरे एकस्राइज है मैं आने वाले वीडियो में आपको और भी ट्राइसेप की अच्छा-चे मैं बताने वाला हूँ तो आप मेक शियोर कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा विट बेल आइकन के साथ क्योंकि अगर आप बेल आइकन नहीं दबाएंगे तो मेरे फ्यूचर की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेगी तो अभी सब्सक्राइब ब तो गाइस सबसे पहले जो आपको एक्साइस परफॉर्म करनी है वो है रिवर्स गेप सिंगल आम टाइसेप एक्स्टेंशन आप देख सकते वीडियो में मैं कैसे परफॉर्म करूर एक्साइस को जब मैं उपर की तरह मेरे हैंड्स को ले जा रहा हूँ तो बिलकुल स्लोल कि जितना होसा कब स्लो ले जाएंगे उसके बाद में जब नीचा रहा हूँ पूरा आम्स मेरा एक्स्टेंशन हो रही है ताकि मेरे जितना लोड है वो ट्राइसेप पर और इस एक्साइस को तब तक करते जाना है जब तक आपके आम्स बिलकुल पंप नहीं हो जाते है ठी तो आपको यह बात ध्यार में डख नहीं होगी कि जितना स्लो आप उपर जाने के लिए परफॉर्म कर सकते हो उतना स्लो करिए ताकि आपकी जो लोड है ट्राइसेप को उपर हो जदा परे और आपके आम्स जो है वो बढ़िया तरीके से ग्रो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जो जो से कर रहे हो आपके काम आने वाला नहीं है ठीक है तो जितना स्लोली करो फॉर्म जानना बहुत जरूरी है अगर आप सही फॉर्म से नहीं करोगे तो आपके एकसाइस काम में नहीं आएगा तो स्लोली करो जितना हो सके नमबर टू जो एकसाइज है वो है ओवर मैं normally press कर रहा हूँ dumbbells को ठीक है तो आपको ऐसी form लगाना है slowly नीचे आजाना है उसके बाद slowly आपको normally press करना है उपर की तरह ठीक है तो अच्छे form से करे effective result आपको ज़रूर मिलेगा और मैं रिलीस पे number 3 और last exercise है वो है tricep rope overhead extension आपको इसको 5 से लगाना है ठीक है बाकी जो 2 exercise मैं बताया आपको वो आपको चार्ट चार्ट से परफॉर्म करने लेकिन इसको आपको पांच से लगाना है कर रहा हूं इससे आपकी better pump मिलेगी आपको ऐसे tricep को पूरा extend करना है straight कर देना है इसमें आपको pump मिलेगी ठीक है एक बर फिर देखिए मैं आपके इसको परफॉर्म कर रहा हूं क्योंकि यह आपके best exercise tricep की मैं यह नहीं बोलना हूं कि यह सबसे बेस्ट है लेकिन अगर आप इसको परफॉर्म करेंगे तो आपको खुद रिजल प्रशाज जाएगा मेरे भड़ोस्ता मत रहो आप खुद तो आने वाले वीडियो में आपको और भी ट्राइसेप की बताऊंगा सब की बताऊंगा तो मेक शूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिया वीडियो पसंदा है तो लाइक कीजिएगा मिलते नेक्स वीडियो में तिल देन नौट पीस की